Hello friends, I welcome you all to my YouTube channel. अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशंस मिलती रहें। और आपने देख ही लिया होगा, आज हम देखने वाले हैं एडजेक्टिव्स इन English Grammar. तो आज हम एडजेक्टिव्स देखेंगे। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रेपरेशन कर रहे हैं या फिर अगर आप अपने इंग्लिश स्किल्स को इम्प्रूव करना चाहते हैं या अगर आप कॉलेज या स्कूल में कहीं भी स्टडी कर रहे हैं, आपको, आपने ये टॉपिक देखा होगा, एडजेक्टिव्स बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आज हम इसी को ही डिस्कस करने वाले हैं। ऑलरेडी हमने देखा था एडजेक्टिव का पार्ट वन, जिसके अंदर हमने देखा था एडजेक्टिव का किस तरह से हम यूज़ करते हैं। आज हम एडजेक्टिव का पार्ट टू करने वाले हैं। उससे पहले हमने नाउन पे कंप्लीट जो है, नाउन का तीन वीडियोस में हमने उसको कंप्लीट देखा था। सो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ उस वीडियो को भी देख लेना, क्योंकि वो बिल्कुल बेसिक से है। बिल्कुल बेसिक से हम क्या करते चल रहे हैं, इन सभी जो टॉपिक्स को कवर करेंगे। तो अब देखिए नेक्स्ट टॉपिक जो हम देखने वाले हैं एडजेक्टिव का, वो है एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी, जिसे हम कहते हैं गुणवाचक विशेषण। हम बात तो विशेषण की कर रहे हैं, विशेषण की हमने इंट्रोडक्शन कवर कर ली थी। आज हम देखने वाले हैं सबसे पहला टाइप विशेषण का, जिसे कहते हैं गुणवाचक विशेषण, जिसे हम एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी कहते हैं। नाउन के गुण या प्रकार को प्रकट करने के लिए शब्द को एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी का गुणवाचक जो है विशेषण कहते हैं। The word or words describing the quality of noun are classified as the quality or adjective of quality. गुणवाचक विशेषण कौन से विशेषण होते हैं? ये वो वर्ड्स होते हैं, वो शब्द होते हैं जिनका हम यूज़ करते हैं ताकि हम जो नाउन है उसकी क्वालिटी को डिफाइन कर सकें। क्वालिटी को डिफाइन करने के लिए नाउन की उसको हम एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी जो होती है उसका यूज़ करते हैं। अभी देखिए इसके कुछ एग्जाम्पल्स आप देख सकते हैं। Calcutta is a large city. Calcutta क्या है? एक लार्ज सिटी है। तो लार्ज यहाँ पे as a adjective role play कर रहा है और सिटी जो है यहाँ पे हमारा एक कॉमन नाउन है। आगे देखिए he is an honest man. तो मैन जो है यहाँ पे एक कॉमन नाउन है और ऑनेस्ट यहाँ पे एडजेक्टिव है। उसके बाद है India is a great country. Country जो है यहाँ पे ये एक कॉमन नाउन है और जो ग्रेट है यहाँ पे वो एक एडजेक्टिव है। हम ऑलरेडी देख चुके हैं किसी भी नाउन से पहले या उसके बाद में एडजेक्टिव का यूज़ किया जाता है ताकि हम उसको प्रॉपरली डिफाइन कर सकें। उसके बाद है गुणवाचक जो विशेषण होते हैं एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी, किस प्रकार की या कैसा प्रश्नों के उत्तर में आता है। इस श्रेणी के एडजेक्टिव संबंधी नाउन के गुण के बारे में विश्लेषण करते हैं। When the adjective answers questions like what type or how, it is known as adjective of quality. जब हम एडजेक्टिव जो होते हैं उन एडजेक्टिव, एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी किसे कहते हैं? जब हम क्या करते हैं, अगर हम ये क्वेश्चनिंग लगाते हैं व्हाट और हाउ, क्या और कैसा, तो इस तरह से अगर आप ये देखें अगर आप ये देखते हैं, इस सेंटेंस को देखिए, Calcutta is a large city, Calcutta is a large city. तो कैलकाटा एक कैसी सिटी है? लार्ज सिटी। तो अगर हमने क्वेश्चन लगाया हाउ, तो हमें पता क्या आंसर मिला? लार्ज सिटी। तो यहाँ पे ये स्पेसिफाई कर रहा है कि ये क्या है, ये हमारा एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी, गुणवाचक विशेषण है। अगला आप देखते हैं, he is an honest man. अगर मैं किस तरह का, वो कैसा व्यक्ति है, he is an honest man. तो हाउ जब मैंने क्वेश्चन लगाया तो उसने क्या आंसर दिया? ऑनेस्ट। उसी तरह से India is a great country, India कैसी कंट्री है? हाउ, तो इसका कौन आंसर दे रहा है? ग्रेट, ग्रेट कंट्री है इंडिया। इस तरह से जब आप इनके ऊपर व्हाट या how type के क्वेश्चंस को लगाते हैं तो आपको जो आंसर्स मिलते हैं तो उसे ही हम एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी कहते हैं। सो, अगर आप इस तरह से देखें, ये देखिए in the examples above large शब्द बताता है कि शहर कैसा है, बड़ा है या छोटा है। तो इस तरह से लार्ज जो है वो उसका साइज बता रहा है। कैसा व्यक्ति का उत्तर मिलता है, है ना। जैसे हमने देखा answer of what type of person is honest, किस तरह का पर्सन, कैसा पर्सन, ऑनेस्ट पर्सन। अगर हम यहाँ पे लगा रहे थे what type of country is India, India is a great country. तो हमें यहाँ से क्या पता लगा कि जब हम क्वेश्चंस अप्लाई करते हैं व्हाट या हाउ, तो हमें जो आंसर्स मिलते हैं वो इन सेंटेंसेस से मिल रहे हैं। That means ये हमारे एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी हैं। Thank you friends, ये वीडियो थी जिसमें हमने गुणवाचक विशेषण और एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी देखा। आने, आगे आने वाली वीडियोस में हम इसके एडजेक्टिव के हर एक पार्ट को इसी तरह से कवर करेंगे डिटेल में। सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलती रहे। और अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you for watching.